हलो दोस्तों नमस्तकर मैं डॉक्टनल कुश्व आपके लिए लेकर आए हैं यह मुल्ट्पिल चॉइस कोईशन ऐसे कोईशन जो पीजी टी टीजी टी और हमारे असिस्टेम प्रोफिसर बॉट्मी आई एस और पीशस मुझे बॉट्मी सब्जेक्ट लिया जाता है तो यह आ टेवडोफफाइट इज आल्सो नुवट्मी पॉट्मी नाम है नाम से जाना जाता है अप्सटन यह सलेजनेला लाइको पोडियू न मारसीलिय और ओफ यो ग्लाशम आप बतायेगा किसके नाम जाना जाता है तो इसका और अप्संग सही होगा अब बतायेगा यह यह कौन वीच आप दा फालोइंग इस क्लब मास के नाम से जाना जाता है तो आप बताएं किसको जाना जाता है फटा फटाएंग आप तो जाना जाता है लाइको पोडियम को तू लिविंग जेन्रा आफ ओर्डर लाइको पोडियल्स आर लाइको पोडियल्स के दो लिविंग जेन्रा हैं वो कौन-कौन से हैं आप बताएगा इनमें से कौन-कौन से दो लिविंग जेन्रा है तू लिविंग जेन्रा आफ ओर्डर लाइको पोडियल्स आर यह 2 वाला 2 नहीं है, टी-ो वाला 2 है, यह cancel करूं तो वो है Lycopodium fellow glossum Next है, the root hairs arise in, pairs in बताएगा, the root hairs arise in, pairs in root hairs जो होते हैं, arise होते हैं, pair में, जोड़ों में तो वो होते हैं किसमें, Lycopodium में Cross section of the stem of Lycopodium is divided into Cross section of the stem of Lycopodium is divided into Epidermis, Cortex, Indodermis, Pericycle and Steel Next है, which are the following types of Steel are found in Lycopodium Lycopodium, Lycopodium में कौन से Steel देखे, Lycopodium में हमने जब आपको बताया था, इसके पहले वीडियो देखेगा, description में बताया था, Lycopodium में प्रोथाइलस अलग अलग होते हैं और Steel का भी बड़ा जमेला है इसमें, तो इसमें अलग अलग Steel पाए जाते हैं तो आप बताएगा तो इसमें Actino Steel भी पाए जाता है, Placto Steel भी पाए जाता है, और Mixed Proto Steel भी पाए जाता है, तो ये इसको अप्शन सही होगा, B The type of Steel found in the Roots of Lycopodium is, Lycopodium की जो Roots होती है, उसमें कौन सा Steel हमें देखने को मिलता है तो वो हमें Proto Steel देखने को मिलता है, Which are the following is the Features of Lycopodium Roots, तो इसमें कौन सा वो Features है, जो Lycopodium Roots में दिखाई देता है तो Presence of Roots Hairs in Pairs, Nature of Vascular Bundle in the Leaf of Lycopodium is, तो कौन सा आपका हमें नेचर दिखाई पड़ता है, Vascular Bundle का Single and Concentric, लिग लिजेगा, Single and Concentric, Arrangement of Leaves in Lycopodium is, बताएगा अब लोग बताएगा फटाफट, Radial, Linear या Spiral या जिग जग तो इसमें पाई जाती है, Spiral Modes are Pre-Production in Lycopodium R, तो इसमें से कौन सा Modes होता है, तो वो होता, C, Vegetative इसका Option क्या सही है, C, Vegetative by Spores, अगर यहाँ होता है, Vegetative और Sexual तो भी सही होता In Lycopodium, Sporengium originates as sporophyll, तो लिए नेक्स देखते हैं, Which of the following is a propagule for vegetative reproduction in Lycopodium तो आप बताईएगा इसको, तेरा नमबर पे, तो इसका All of these होगा, Resting Barts, Bull Bills और Gaming डबलमेंट आप Sporengia in Lycopodium, इसका Option बताईएगा, तो देखिए, इसका जो होता है, वो यू Sporengia type होता है, कैसा होता है यू Sporengia type होता है हमने आपको बताएथा, कौन-कौन सराहनिया, लाइको पोडियम, सिलेजनेला, और एक्विसी टमसाइथ बताएथा ये बताएथे, और साइलोटम, तो इडिका जो होता है, वो इस्परंजेट होता है, मारसीलिया का और कुछ का हमने आपको बताया था अगर आपको याद हो मैं पूना आपको बताता हूँ इसलिए तो मैंने कहा था कि आप उसको थोड़ा सा कंसंटेट होके पढ़ेंगे तो आपकी समस्या का निराकणों का हमने बताया था यूसपरंजेट पीफिय्ड इसलिए डाइक निर्जनेल आ क्यूसरिटंट यह जो इतने थे यह यूसपरंजियट होते हैं बचे वममासीलिय इसमें हमने आपको बताया था कि इसमें मारसीलिया سालवीनिया और टेरी जो होते हैं वो लैप्टसपरंजेट होते इस्पोरेंजीया आप लीको पोडियंम BURN ON तो अपर सरफ आप इस्पोरो फिल स्लेटरल सरफ इस्पोरो फिल में लोबर सरफ आप इसपोरो फिल स्पे कौन सावगा तो अपर सरफस आप स्पोरो फिल लीको पोडियम इंज हम इस cuatro sp行了 파 Abdi dominant face in the life cycle of lycopodium तो lycopodium की dominant face कौन से होती है तो वो होती है sporophytic mesophyll of the leaves of lycopodium contains तो mesophyll of leaves जो होती है lycopodium की वो किसे contains रहती है तो वो होता है क्लोरन काइमा roots आप sporophyta of lycopodium आप root आप 10 पोरो, first supply को पोडियम आप, फटा फटा आप आप संदेखेगा और बताएगा आप संसे होगा, endogenous कैसी होती है, endogenous which cells represent the first cell of gametophyte generation तो वो क्या होगा, बताएगा फटा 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 स्पोर्स, सिरेनम टाइप आप प्रोथेलस इस फाउंड इन, तो सिरेनम टाइप का जो प्रोथेलस पाए जाता है, वो किसमें पाए जाता है, तो वो सिंपल सी बात है, lycopodium सिरेनम में होगा प्लेग मेरिया टाइप आप प्रोथेलस इस फाउंड इन, तो अब बताएगा, फ्लेग मेरिया टाइप आप प्रोथेलस इस फाउंड इन, बताएगा फटा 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 इसका होगा, एपी फाइटिक इस पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस आफ लाइको पोडियम दप्रो थैलाई आफ लाइको पोडियम आर कैसी होती है मोनोसियस और डायोसियस तो वो होती है मोनोसियस चलिए नबर आफ फ्लैजिला फांड इन्थ रोजाइट आफ लाइको पोडियम लाइको पोडियम के इन्थ रोजाइट में दो फ्लैजला पा जातें प्रोटो कॉर्म is stage of embryo development is तो ये लाइको पोडियम में प्रोटो कार्म देखने को हमें मिलता है इस्पेसीज अफ लाइको पोडियम यूज़ टू मेक क्रिसमस वृत इस तो वो कौन सी होती है बताएगा यूज़ अफ लाइको पोडियम ऑस्कूरम ऑस्कूरम जो है वो क्रिसमस वृत के नाम से जान जाती है Spore of which genre of lycopodium we used as water replant बताएगा Spore of which genre of lycopodium we used as water replant तो है lycopodium clevetum क्या है lycopodium clevetum अब हम आपको lycopodium के कुछ फेक्ट बता दे ध्यान से सुनिएगा आप लाइको पोडियम के कुछ फैक्ट इसको कलब मास, ग्राउंड पाइन और ट्रेलिंग इवर ग्रीन भी बोलते हैं तीन नाम है कलब मास, ग्राउंड पाइन, ट्रेलिंग इवर ग्रीन के नाम से जानते हैं इसकी दो सबस्पेसीज है यूरो इस्टाइका और रोफैलो इस्ट्राइका जो यूरो इस्ट्राइका है वो प्रोस्टेट होती है और जो रोफैलो इस्ट्राइका होती है वो क्रीपिंग होती है ये होमो थैलस होते हैं ये जनली होमो थैलस होते हैं परंतु लाइको पोडि वेलवेली हैट्टोस्पँरी होते हैं ध्यान रखेगए दो हैट्टोस्पँरी होते हैं और जनली ये होमोस्पुरस होते हैं इनका जो root steel होता है वो monoarch, dye arch और orange और tie arch होता है जनली फांनिंग प्रोटोस्टील, लाइकोपोडियम कलेवेटम और लाइकोपोडियम कमपलनेटम में प्लैक्टोस्टील पाई जाती है, लाइकोपोडियम सिरेटम और लाइकोपोडियम फ्लैक्मेरिया में एक्टिनोस्टील पाई जाती है, लाइकोपोडियम सिरेणम में मिक्स्ड प्रोट इस्पोर में ट्राइडियेट मार्क होता है, यह नोट कर लिजएगा कि इनमें ट्राइडियेट मार्क देखने को मिलता है इस्पोर में प्रोथाइलस में प्रवेस कर जाते हैं और इंडोफाइटिक माइकोराजा बनाते हैं, सिरैनम टाइप जो इनका प्रोथाइलस होता है, वो आट्रोट्राफिक होता है, स्वापोसी होता है, लाइकोपोडियम करवेटम जो होता है, वो सैप्रोफाइटिक प्रोथाइलस होता है, लाइकोपोडियम फ्लेगमेरिया जो होता है, उसका जो प्रोथाइलस होता है, सैप्रोफाइटिक प्रोथाइलस होता है, इसमें प्रोटोकार्म का निर्मार होता है, तो यह इनके कु कुछ डिटेल्स देते हैं तो जैसे हमने टेड़ ओफाइट कर दो वीडियो दिये हमें लगा कि आपनों को बेसिक जानकारी जहदा किलियर कराई जाए जिससे कोशन गलत नहीं हो तो देखते हैं वीडियो पे जो रिस्पॉंस आता हो अच्छा नहीं मिलता है चूंकि सब को लगता है कि बिल्कुल ऐसी सर कोई ऐसी जादू की घड़ी बनाए कि बस उसको सुरू कर दें और फटा फट कोशन आ जाए तो जब तक आपका कॉंसेप्ट किलियर नहीं होगा तो कोशन कैसे आएंगे यह नहीं समझ में हमें आता है तो भाई जैसा आप चाहते हैं वैसा ह प्लब्द कराते हैं चलो देख तो अपने दोस्तों के साथ सेर करें यह लाइक करिये इसके सार नमस्कर सुबार